Hello class 11th student, तो बेटा आज हम आप लोगों को फिर नई एक्सरसाइज कराने जा रहे हैं। आई होप आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे, class 11th की भी तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम निकल चुका है, आपने तैयारी करनी है, साथ साथ क्लास टेंथ के जो एग्जाम रह गए उनकी तैयारी करनी है और class 11th की भी तैयारी करनी है, ठीक है। तो आज मैं आपको class 11th की एक्सरसाइज नंबर 1.6 कराने जा रहा हूँ। एक्चुअली में जो 1.6 एक्सरसाइज है बहुत सिंपल एक्सरसाइज है। ये हमारे पास है words problem on the basis of union and intersection. अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो उसे जल्दी से करो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि, अ, चैप्टर नंबर सेकंड से आपकी 11th क्लास के बहुत लॉजिकल क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो बेटा, अ, जो हमारे पास ये है कि यूनियन और इंटरसेक्शन मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था, अगर आपको कंफ्यूजन हो तो एक बार पिछली वीडियो जरूर देख लें, ठीक है। तो अगर मैं सपोज करता हूं यूनियन और इंटरसेक्शन में अगर मैं मानता हूं कि दो सेट हमारे पास, ये मैंने मान लिया सेट ए है और ये मैंने मान लिया सेट बी है। मैंने मान लिया सेट ए और बी कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं और ए के अंदर कुछ एलिमेंट है 1 2 3, इसके अंदर कुछ मैंने मान लिया कि 4 5 6, ऐसे एक जैसे तो होंगे नहीं क्योंकि कहीं पर इंटरसेक्ट हो नहीं रहा, कॉमन है ही नहीं। तो ए यूनियन बी जो आएगा वो क्या आएगा हमारे पास, जितने भी सेट ए के एलिमेंट हैं और जितने भी सेट बी के एलिमेंट हैं, ये तो आएगा हमारे पास सेट ए और सेट बी के एलिमेंट आ जाएंगे, आ जाएंगे, सबको पता चल गया ये ए यूनियन बी यानी सेट ए के एलिमेंट आ गए और सेट बी के एलिमेंट आ गए, है ना। मैंने मान लिया एक कंडीशन हमारे पास ये भी हो सकती है कि हमने, हमारे पास सेट ए है और सेट बी है, ये दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो इसमें क्या होगा कि जो यूनियन होगा, यूनियन का मतलब होता है टोटल एलिमेंट, तो जो टोटल एलिमेंट होंगे, टोटल एलिमेंट बेटा वो जितने ए में आएंगे वो, जितने बी में आएंगे वो, और उनमें से हम ये माइनस कर देंगे, क्योंकि ये जब ये लिया तो भी ये वाला पार्ट आया, जब ये वाला तो भी आया, तो आएगा एन ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। तो ये तो मतलब ये है कि मतलब कैसे होते हैं, सिंपल सा आपने एक फॉर्मूला याद रखना है इनके लिए, इन क्वेश्चनों के लिए, जितने भी ये वर्ड प्रॉब्लम है, यानी सेट चैप्टर में जितने भी वर्ड प्रॉब्लम होते हैं, एक फॉर्मूला याद रखना आपने, N A union B equal to N A plus N B minus N A intersection B. Sir इस फॉर्मूले का मतलब क्या है? इस फॉर्मूले का मतलब है कि दो सेट हैं, ए और बी दो सेट हैं, तो जितने number of element in A union B आएंगे, ए यूनियन बी में जितने एलिमेंट आएंगे वो आएंगे equals to number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B.
ठीक है, ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कैसे भी बन सकता है। Number of element in X union Y equal to number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y. A B को हम किसी से भी रिप्लेस कर सकते हैं। Number of element in M union Y N equal to number of element in M plus number of element in N minus number of element in M intersection N. यानी ए प्लस ए और बी की जगह हम एम एन कुछ भी लिख सकते हैं, एक्स वाई कुछ भी, है ना। तो इनके ऊपर जरा क्वेश्चन लड़ाते हैं, भिड़ाते हैं, जरा खटाखट करते हैं। पहला क्वेश्चन एक्सरसाइज का, if X and Y are two set, X और वाई दो सेट हैं, सच दैट एन एक्स, पहला क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं, एन एक्स मतलब number of element in X, X में जो एलिमेंट है that is 17, number of element in Y, Y में जो एलिमेंट हमारे पास वो है 23, और number of element in X union Y ये दे रखा है 38, और उसने फाइंड करने को बोला, क्या फाइंड करना हमने, number of element in X intersection Y, यही हमारे पास क्वेश्चन, ये हमने फाइंड करना बेटा, ठीक है। तो फॉर्मूला वही लगाएंगे बेटा, number of element in X union Y equal to number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y, सब में फॉर्मूला यही लगेगा, ठीक है। अब number of element in X union Y कितना दे रखा हमारे पास, 38, तो यहां पर मैंने रख दिया 38। Number of element in X कितना दे रखा है, 17, यहां आ गया 17। Number of element in Y कितना दे रखा है, 23, तो यहां पर आया 23 minus number of element in X intersection Y, ये आ गया। ये मैंने कैलकुलेट करना है, इसको मैं इक्वल टू से इधर ला रहा हूं तो ये प्लस का हो जाएगा, number of element in X intersection Y, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आया 0 और, अ, 40, और 38 को इधर लेंगे तो माइनस थर्टी एट, इसको मैं इधर ले आया, इसको इधर लेगा, नंबर वाले एक तरफ करें, number of element in X union Y equals to 2, ये हमने निकालना था कि X union sorry X intersection Y में कितने एलिमेंट है, तो 2 एलिमेंट है। क्लियर हो गया होगा मेरे ख्याल से। दूसरे क्वेश्चन पे जाते हैं हम। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास कहता है कि if X and Y are two set, X और वाई दो सेट हैं, such that X union Y 18 element, तो number of element in X union Y, N अपने आप लगा दिया करो, नंबर ऑफ एलिमेंट है ना, या एन लिख सकते हो आप, स्मॉल या कैपिटल, स्मॉल लिखते हैं ज्यादातर, ये 18 है। X has 8 element, number of element in X ये दे रखा हमारे पास 8, Y has 15 element, number of element in Y is 15, how many elements are in N X intersection Y में कितने एलिमेंट है ये हमसे पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन तो क्लियर हो गया होगा। अब मैंने फॉर्मूला वही लगाया बेटा, number of element in X union Y equal to number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y.
तो x union y में कितने एलिमेंट है? 18, यहां लिख दिया मैंने 18। Number of element in x, x में कितने दिख रहे हैं आपको? 8, y में कितने दिख रखे हैं? 15, और x intersection y हमने निकालना है। ये कैलकुलेट करना है, इसको इधर ले आओ तो ये आ जाएगा number of element in x intersection y equal to, ये आया 23 और 18 को इधर ले जाएंगे माइनस 18, यानी number of element in x intersection y equals to 5। ये दूसरा क्वेश्चन क्लियर हो गया। इसके बाद आता बेटा तीसरा क्वेश्चन। हाँ तो बेटा उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 आता है, इन अ ग्रुप, ग्रुप मतलब टोटल यूनियन हो गया, टोटल है ना। In a group 400 people 250 can speak Hindi, 250 लोगों में 250 कैन स्पीक हिंदी। तो पहले मैंने क्या करा कि लेट हिंदी वर्ड को जो डिनोट कर लिया वो एच से कर लिया, और दूसरा इसमें इंग्लिश वाले हैं उनको मैंने मान लिया ई से मैंने मान लिया। तो in a group of 400 people, 400 लोगों का ग्रुप है, ठीक है जी। तो ग्रुप मतलब कि हो गया हमारे पास, ये तीसरा क्वेश्चन कर रहे हैं हम, number of people speak Hindi union English, total मिला के जो हिंदी इंग्लिश दोनों बोल रहे हैं या जो हिंदी बोल रहे हैं या इंग्लिश बोल रहे हैं, टोटल मतलब वो हमारे पास है 400 लोग। उसके बाद कह रहा है 250 can speak in Hindi, number of people who can speak Hindi are 250। आगे बोल रहा है 200 कैन स्पीक इंग्लिश, तो number of people who can speak English is 200। How many can speak both Hindi and English, both मतलब दोनों कॉमन जो आ रहे हैं, जो हिंदी भी बोलते हैं और इंग्लिश भी बोलते हैं। तो मैंने निकालना है हिंदी इंटरसेक्शन इंग्लिश, कॉमन वाला पार्ट। फॉर्मूला लगाएंगे H union E equal to number of element in Hindi, number of element in English minus number of element in Hindi intersection English. Hindi union English वाले टोटल हमारे पास 400, हिंदी वाले हमारे पास है 250, इंग्लिश वाले है 200 माइनस एन एच इंटरसेक्शन ई। इसको इधर लाते हैं तो number of L, uh, people speak Hindi intersection English, ये आ गया हमारे पास 450 माइनस इस 400 को इधर ले जाएंगे तो 400, ठीक है। Number of people Hindi intersection English वाले आ गए 50, यानी मैं लिखूंगा इसके बाद कि there are 50 peoples who can speak Hindi and English both, जो दोनों के दोनों बोल रहे हैं, बोथ वाले आ गए, ठीक है। सिंपल है मेरे ख्याल से, सबको एक ही फॉर्मूले में लड़ाना है तुमने। S and T are two sets, number of element in S, तो हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है number of element in S दे रखा है 21, टी में दे रखा है number of element in T are 32, ये दे रखा है, and S intersection T, S intersection T हमारे पास दे रखा कॉमन वाला 11, ये दे रखा हमारे पास। एन हम खुद लगा देंगे number of element in S inter, हमें निकालना है number of element in S union T, ये मेरे को कैलकुलेट करना है। सिंपल फॉर्मूला लगेंगे N N S number of element S union T equal to number of element in S plus number of element in T minus number of element in S intersection T. तो बेटा यूनियन हमें निकालना है, ये मैंने सेम रखा, एस यूनियन टी मैंने सेम रखा। एस में हमारे पास है 21, टी में हमारे पास है 32 और माइनस 11। तो number of element in S union T equal to यह है हमारे पास आ, कितना हो जाएगा, 42 हो जाएगा। 21 माइनस 11 10 हुआ, प्लस 32 यानी 42, यानी एस यूनियन टी में हमारे पास 42 एलिमेंट्स हैं। ये दो भी क्लियर। उसके बाद आता है बेटा question number five. Question number five, in X and Y are two set such that X has 40 elements. तो नंबर ऑफ एलिमेंट 5 में हमारे पास दे रखे हैं number of element in X are 40। आगे बोल रहे हैं X union Y, X number of element in X union Y ये दे रखे हमारे पास 60। Number of element in X intersection Y are दे रखे हैं 10, और हमें निकालना है बेटा number of element in X, number of element in Y, ये कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल है सारे क्वेश्चन, सिर्फ फॉर्मूले में आपने लगा देने हैं, ठीक है। तो मैंने फॉर्मूला लगा number of element in X union Y equal to number of element in X plus number of element in Y minus number of element in X intersection Y. ऐसे सिंपल क्वेश्चन देखें कहीं, मजाक है, मजाक बिल्कुल है ना। तो एक्स यूनियन वाई में कितने हमारे पास 60, एक्स में कितने एलिमेंट हमारे पास 40, वाई में कितने एलिमेंट हमारे पास नहीं पता, तुम्हें पता है एक्स इंटरसेक्शन वाई में है 10, ठीक है। तो यह आया 60 और 40 माइनस 10 हुआ 30, इस 30 को तो लेंगे minus thirty equal to N number of element in Y. तो number of element in Y are 30। क्या मजाक दिया ये, है ना बच्चों, मजाक है ना, ऐसा मत बोलना कि सर हम मजाक नहीं करते। छठा question, in a group of 70 people, 70 लोगों का ग्रुप है, 31, 37 लाइक कॉफी, जो कॉफी पसंद कर रहे हैं, number of people like coffee, coffee को मैंने सी से लिख दिया, वो मेरे पास है 37। Number of people like 52 like tea, जो चाय पसंद करते हैं टी से लिख दिया, वो हमारे पास है 52। Each like at least one drink, हर कोई कोई ना कोई ड्रिंक हमारे पास पसंद कर रहा है, और टोटल ग्रुप है 70 का, तो इसका मतलब कॉफी यूनियन टी ये हमारे पास देखा 70। How many like both coffee and tea, हमें वो निकालने जो दोनों पीते हैं, कॉफी इंटरसेक्शन टी, जो दोनों आता है वो कॉमन में आता है, ठीक है बेटा, इंटरसेक्शन में आता है। तो बस फॉर्मूला लगाओ इसका, N C union T equal to N C plus N T minus N C intersection T.
C union T हमारे पास 70, सी है 37, 37 है, टी हमारे पास है 52 minus N C intersection T, इसको इधर लाएंगे तो आएगा N C intersection T equal to यह है 989 माइनस 70, यानी number of people like coffee and tea both are 19, 19 लोग हैं जो चाय कॉफी दोनों पी रहे हैं, ठीक है। यहाँ हम लॉकडाउन में भी दोनों पी रहे हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो, हाँ जी, तो लास्ट क्वेश्चन और देखो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से अगर आता है तो यही वाला क्वेश्चन आता है, बड़े ध्यान से समझना आपने, ज्यादा लॉजिक नहीं, बस थोड़ा सा, थोड़ा सा ट्विस्ट है। वो कह रहा है in a group of 65 people, 65 लोगों का ग्रुप है, 40 लाइक क्रिकेट, जो बच्चे क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं, नंबर ऑफ क्रिकेटर या number of people who like cricket are 40, 40 हैं। 10 like both cricket and tennis, जो दोनों खेल रहे हैं, तो मैंने ले लिया यहां पर क्रिकेट एंड, एंड मतलब इंटरसेक्शन टेनिस, जो दोनों खेल रहे हैं वो हमारे पास है 10, ठीक है जी। और 65 का हमारे पास ग्रुप है, यानी क्रिकेट यूनियन टेनिस का हमारे पास 65 है। अब यहां दो चीजें, how many like tennis only and how many like tennis, दोनों में क्या अंतर है मैं बताता हूं। पहले जरा फॉर्मूला लगाते हैं, N cricket union tennis equal to N cricket plus N tennis minus N cricket intersection tennis. Union दे रखा है 65, क्रिकेट वाले दे रखे हैं 40, टेनिस वाले हमें निकालने हैं और ये दे रखा हमारे पास 10, यानी आया 65 या आया 30 को इधर लाएंगे minus thirty equal to N T, यानी हमारे पास आ गया कि एन टी हमारे पास कितना आ गया 35, यानी हम बोलेंगे बेटा कि पीपल लाइक टेनिस, जो पीपल जो लाइक करते हैं टेनिस को, पीपल लाइक टेनिस, जो टेनिस को पसंद करते हैं वो आ गए हमारे पास 35, जो टेनिस खेल रहे हैं वो, जो टेनिस को पसंद कर रहे हो 35 आ रहे हैं। लेकिन दूसरे में बोला उसने कि how many like tennis only, tennis only, इनमें ऐसे कितने पसंद हैं जो टेनिस ही खेलते हो। देखो भाई ये 35 टेनिस पसंद कर रहे हैं, लेकिन 10 लोग हमारे पास ऐसे भी थे जो क्रिकेट और टेनिस दोनों खेल रहे हैं, तो ये टेनिस को पसंद कर रहे हैं, लेकिन इनमें 10 लोग वो भी हैं जो साथ-साथ क्रिकेट भी पसंद करते हैं, क्योंकि 10 like both cricket and tennis, 10 लोग ऐसे हैं जो क्रिकेट और टेनिस दोनों खेल रहे हैं, टेनिस वाले में निकल गए, तो इसमें 10 लोग हम वो माइनस कर देंगे, तो टेनिस ओनली हो जाएगा 35 में से 10 माइनस कर देंगे 25। समझ में आ गया थोड़ा सा, क्योंकि 10 लोग ऐसे हैं जो क्रिकेट टेनिस दोनों खेल रहे हैं, तो टेनिस वालों में वो भी हैं जो क्रिकेट खेल रहे हैं, तो ओनली टेनिस। तो अब आपने लास्ट वाला क्वेश्चन करना है, पूरी एक्सरसाइज करनी है अच्छी तरह से, मेरी आगे की वीडियो देखती रहनी। सेकंड चैप्टर से बहुत लॉजिकल होने जा रहा है, तो आपने बहुत अच्छे से देखना है और इसकी मिसलेनियस भी देखनी है, ठीक है। बाय बाय बेटा।